Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि महत्वपूर्ण प्रश्न लिए गए हैं, तो पूरा वीडियो देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, दस हजार तक कितनी संख्या है जो 21, 35 एवं 65 से भाज्य होंगी? एक हजार से कम कितनी संख्या ऐसी है जो 21 से भी कटे, 35 से भी और 65 से भी कटे, तीनों से कटनी चाहिए। तो हम करेंगे क्या, 21, 35 और 65 का एलसीएम ले लेंगे। इनका हम क्या करेंगे, तीनों संख्याओं का एलसीएम ले लेंगे। अब इन तीनों संख्याओं का जब हम एलसीएम लेंगे तो एलसीएम कितना निकल के आएगा भाई, तेरह सौ पैंसठ इनका एलसीएम निकल के आ गया। तो हमारे पास कितनी संख्या थी, दस हजार थी। इस दस हजार में क्या करेंगे, तेरह सौ पैंसठ से डिवाइड दे देंगे। बहुत सारे बच्चे ये कंफ्यूज में होंगे कि सर आपने एलसीएम लेके तो हमें दिखाया नहीं। हम आपको तरीका प्रोवाइड कर रहे हैं, एलसीएम आपको स्वयं लेना होगा। अगर आपको एलसीएम लेना नहीं आता है तो इसके लिए भी मैंने ट्रिक से वीडियो बनाया हुआ है, आप उसे देख लीजिएगा सर्च करके यूट्यूब पे, ठीक है, SSC coaching center के नाम से, वरना आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर भी देख सकते हैं। आप देख लेंगे तो आप अच्छे से सीख जाएंगे, इसी का नहीं सभी संख्याओं का सीख जाएंगे एलसीएम लेना। तो क्या करना होगा, तेरह सौ पैंसठ से दस हजार में डिवाइड दो, कितनी बार जाएगा, तेरह सत्ते इक्यानवे होता है भाई, तेरह सत्ते इक्यानवे तक चला गया नौ हजार एक सौ, और पैंसठ का गुना सात से करूंगा तो चार सौ पचपन, तो इसका मतलब नौ हजार पांच सौ पचपन तक कटेगा। दस हजार में से नौ हजार पांच सौ पचपन तक कटेगा, कितना, सात बार में, क्योंकि तेरह सत्ते इक्यानवे, तो भैया सात बार में कटा, आठ बार में कटाऊंगा तो दस हजार से ऊपर चला जाएगा। तो केवल सात संख्या ऐसी हैं जो इन तीनों से कटेंगी, ठीक है, सात संख्याएं केवल दस हजार से कम, केवल सात जो तीनों कटा रही हैं, ठीक है, तीनों कटा रही हैं, तो सात संख्याएं केवल ऐसी, तो बी ऑप्शन हो जाएगा आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है एक दो तीन चार पांच, और ये हमारा चलता जा रहा है एन तक, अनंत तक जा रहा है, एन तक जा रहा है, कोई भी संख्या हो सकती है इस एन का मान, कोई भी संख्या, तो इसका माध्य क्या होगा वो हमें बताना है। समांतर माध्य, क्या समांतर माध्य हमें बताना है। तो कैसे निकालते हैं भाई समांतर माध्य, n plus one divided by two, बस खत्म, ये हमारा आंसर हो गया। अब n की जगह कोई भी संख्या हमारी यहां हो सकती थी, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, कुछ भी हो सकती थी, तो n की जगह उसे लिखेंगे, उसमें एक जोड़ के दो से डिवाइड कर देंगे, आंसर आ जाएगा। बात समझ में आ गई। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि कोई धन दस वर्ष में दो गुना हो जाता है तो ब्याज की दर ज्ञात करें। कोई धन है दस वर्ष में दो गुना हो रहा है, धन हमें नहीं पता तो हम उसे सौ मान लेंगे, और ये कितना हो रहा है दो गुना, तो इसका मतलब दो सौ हो जाएगा। भाई कितना हो रहा है, दो गुना ही तो हो रहा है, यहां दे रखा है दो गुना, तो सौ मैंने कोई धन है मैंने उसे सौ मान लिया, उसका दो गुना दो सौ हो जाएगा, तो सौ से दो सौ हो गया, तो इसका मतलब उस पर ब्याज कितना मिला, सौ रुपया ब्याज का मिला।
और कितने समय में हो रहा है भैया कोई धन? दस वर्ष में हो रहा है, समय लग रहा है दस वर्ष का। क्लियर है? अब सिंपल इंटरेस्ट बराबर जो फॉर्मूला है उसे निकाल दो, पी आर टी बट्टे सौ। ब्याज कितना है हमारा? सौ रुपए का ही तो ब्याज है, तो सौ लिख दूंगा। प्रिंसिपल कितना माना है हमने? सौ माना है, सौ ले लेंगे। रेट निकालना है किस दर से हो रहा है, तो आर निकालना है। टाइम है हमारे पास दस साल का, तो दस ले लो और पूरे का बटा सौ। तो सौ से ये सौ कट गया और दस से ये सौ कट जाएगा दस बार में, इधर बचा दस, इधर बचा आर। तो रेट क्या हुआ भाई? रेट क्या हुआ? रेट दस परसेंट का हुआ। यही हमारे सवाल का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। समझ में आ गई बात? अब देख लेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है बहुत ही कंफ्यूजन वाला प्रश्न, जहां दशमलव में स्क्वायर वाली संख्या या क्यूब वाली संख्या आ जाए बच्चा बहुत परेशान हो जाता है। आसानी से बताऊंगा, पांच छह सेकंड से ज्यादा नहीं लगेगा। हमें दे रखा पांच दशमलव चार की होल पावर तीन माइनस जीरो दशमलव जीरो चौसठ बटे में आ जाइए पांच दशमलव चार की होल पावर दो प्लस दो दशमलव सोलह प्लस जीरो दशमलव सोलह। देखिए मेरे पास ये चौसठ है ना, मैं चौसठ को क्या लिख सकता हूं? इस चौसठ की जगह मैं लिख सकता हूं चौसठ का क्यूब रूट अगर मैं करूंगा तो कितना होता है? चार, चार ही तो होता है भाई। और ये क्या है? दशमलव है, जीरो है ना, तो जीरो लग जाएगा यहाँ पे, जीरो दशमलव। तो इसकी पावर कितनी हो गई? तीन। भाई मैं चौसठ को क्या लिख सकता हूं? चार की पावर तीन लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता? तो मैं इस पूरे की जगह इसको लिख दूंगा। तो मेरा प्रश्न क्या हो गया? पांच दशमलव चार की पावर तीन माइनस जीरो दशमलव चार की पावर तीन, यही तो हो गया। अब ये मेरे पास एक फॉर्मूला बन गया A cube minus B cube, A cube minus B cube का मेरे पास फॉर्मूला बन गया। A cube minus B cube क्या होता है? ये होता है A minus B into A square plus का ए बी प्लस का बी स्क्वायर, इसी के बराबर तो होता ही है। तो भैया मेरे पास जहां A cube minus B cube है, मैं उसकी जगह इसको लिख सकता हूं, बिल्कुल लिख सकता हूं। और मैं बटे में जब चेक करूंगा तो ये मेरे पास ए ही तो है, तो ए का स्क्वायर दे रखा है, प्लस क्या दे रखा है? प्लस का दे रखा है मेरे पास ए स्क्वायर हो गया, प्लस का दे रखा है मेरे पास ए बी, तो दोनों का मैं गुना करूंगा तो इतना आ जाएगा, ये दे रखा है। फिर उसके बाद दे रखा है बी स्क्वायर। अब देखिए मैं सोलह को क्या लिख सकता हूं भाई, समझिए, सोलह को मैं क्या लिख सकता हूं? इस सोलह को मैं लिख सकता हूं चार का स्क्वायर, यहां पे क्या था चार का क्यूब, यहां चार का स्क्वायर, तो बी हो गया कि नहीं हो गया? A square plus A B और प्लस का बी स्क्वायर, तो वही संख्या बन के आ गई जो फॉर्मूले में है। तो बटे में भी यही संख्या दे रखी है मेरे पास, ए स्क्वायर प्लस का ए बी प्लस का बी स्क्वायर, तो इससे ये पूरा पूरा कट गया, बचा क्या ए माइनस बी, तो मुझे ए माइनस बी कर देना है बस, आंसर आ गया मेरा। ए कितना भाई मेरे पास पांच दशमलव चार, और बी कितना है भाई मेरे पास जीरो दशमलव चार, यही तो है जीरो दशमलव चार, इसको घटा देना है। चार में से चार गया जीरो, दशमलव के नीचे दशमलव पांच आ गया। बस यही मेरा सवाल का सही जवाब पांच, यही मेरा आंसर आ गया। तो सबसे आसान प्रश्न है, एक से दो बार इसकी प्रैक्टिस आप कर लेंगे तो सबसे आसान प्रश्न लगेगा फिर आपको ये। ये फॉर्मूला पर आपको याद होने चाहिए, A cube minus B cube या A square minus B square, A square plus B square, ये फॉर्मूले आपको आने चाहिए। अब देखेंगे अगला सवाल। अगला सवाल है, बारह व्यक्ति चार दिन में बारह झाड़ू बना सकते हैं तो आठ व्यक्ति आठ झाड़ू कितने दिन में बना सकते हैं। फॉर्मूला होता है इसका एक, M one D one T one पूरे का बटा डब्ल्यू वन बराबर M two D two T two पूरे का बटा डब्ल्यू टू। एम का मतलब व्यक्ति, जो भी चीज कार्य करने वाली हो, चाहे वो जानवर हो, चाहे कोई मशीन, चाहे कोई व्यक्ति। एम कितना है बारह, कितने दिन ले रहा है वो चार दिन। टाइम की बात कही है, टाइम की बात नहीं कह रहा, चार घंटे छह घंटे तो टाइम को रहने देंगे, उसी की कोई प्रॉब्लम नहीं है, चाहे दे ही नहीं रखा तो हमें लेना ही नहीं है। वर्क, डब्ल्यू का मतलब वर्क, वर्क क्या है बारह झाड़ू बनाने का, तो वर्क हमारा बारह हो गया। बाद में कितने व्यक्ति हैं आठ व्यक्ति, कितने दिन में बनाएंगे भाई आठ झाड़ू कितने दिन में बनाएंगे, मतलब डी टू पूछा जा रहा है और हमें काम दे रखा है आठ झाड़ू बनाने का, वर्क टू हमें दे रखा है आठ झाड़ू बनाने का, कितने दिन में बनाएंगे मतलब डी टू पूछ रहा है। तो आठ से आठ कैंसिल, बारह से बारह कैंसिल, बचा क्या आपके पास चार, और इधर क्या बचा डी टू, तो आप डी टू की वैल्यू निकल के आ गई चार। तो आठ व्यक्ति आठ झाड़ू कितने दिन बनाएंगे भैया चार दिन में बनाएंगे, यही आपका सही जवाब हो गया। अब देखेंगे अगला सवाल। अगला सवाल है एक सौ बीस के कितने भाजक हैं, एक सौ बीस के कितने भाजक हैं, आप इन सभी का भाज्य कर लेंगे। सबसे पहले दो से कटाएंगे साठ बार में, फिर दो से कटाएंगे तीस बार में, फिर दो से कटाएंगे पंद्रह बार में, अब तीन से कटा लो पांच बार में, अब पांच से कटा लो एक बार में। तो भाजक कितने निकल के आए भाई देखिए दो कितनी बार आया एक दो तीन बार, दो मेरा कितना आया तीन बार, तो दो की पावर तीन कर दूंगा मैं इंटू तीन मेरा कितना आया एक बार, तो तीन की पावर एक कर दूंगा इंटू पांच मेरा कितनी बार आया पांच एक बार आया, तो पांच की पावर एक कर दूंगा। ठीक है, कर दिया, प्रश्न यही खत्म। प्रश्न क्या हो गया भाई मेरा यही खत्म हो गया। अब मुझे इसमें करना क्या है, बस ये ध्यान से देख लेना कि मेरा यहाँ पे क्या है दो की पावर तीन और तीन की पावर एक और पांच की पावर एक। हमसे क्या पूछा भाजक कितने हैं, तो भाजकों की संख्या कैसे निकालते हैं, हमें क्या करना है भाजकों की संख्या निकालनी है।
भाजकों की क्या निकालनी है? संख्या निकालनी है। तो मैं देखिए क्या करूंगा, यहां पर मेरी पावर कितनी है भैया? तीन है, इसमें एक जोड़ के लिखूंगा चार। यहां पर पावर एक है, इसमें एक जोड़ के लिखूंगा दो। यहां पे भी पावर एक है, इसमें भी एक जोड़ के लिखूंगा दो। बस सभी का गुना कर लेना है, चार दूने का आठ, आठ दूने का सोलह। मेरा भाजकों की संख्या निकल के आएगी सोलह, यही आपका आंसर हो गया। ये करने के बाद में दो तीन बार था, मैंने दो तीन बार लिख लिया, तीन एक बार था एक बार लिख लिया, पांच एक बार था एक बार लिख लिया। अब सभी पावर में एक एक जोड़ के उनका आपस में गुना कर देना, भाजकों की संख्या निकल के आ जाएगी। समझ में आया? अब देखेंगे अगला सवाल। अगला सवाल है, आठ वर्ष में कोई राशि पांच परसेंट की दर से एक सौ पिचहत्तर रुपये हो जाती है तो राशि ज्ञात करें। बहुत अच्छा सवाल। कोई राशि हमारी कितनी हो रही है? एक सौ पिचहत्तर रुपये हो रही है। आठ वर्ष में कोई राशि पांच परसेंट की दर से एक सौ पिचहत्तर हो गई, पांच परसेंट की दर है। जब प्रश्न हमारा साधारण ब्याज का है तो एक साल का रेट पांच, तो आठ साल का कितना? आठ पंजे चालीस, तो सौ में चालीस जोड़ के लिखेंगे तो सीधा सीधा एक सौ चालीस। राशि प्राप्त करनी है यानी कि सौ परसेंट का मान, राशि ज्ञात करनी है, इसका मतलब सौ परसेंट का मान ज्ञात करना। कटा लीजिए बस, इसको कटा लेंगे, आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब आ जाएगा। देखिए मैं इसे बीस से कटाऊंगा सात बार में, और बीस से इसे कटाऊंगा तो ये कट जाएगा पांच बार में। ठीक है, अब इसको मैं सात से कटा के देखूं, सात दूने का चौदह, तीन बचेगा पैंतीस, सात पंजे पैंतीस, पच्चीस बार में गया, और पच्चीस का गुना मैं पांच से कर दूंगा तो ये हो जाएगा एक सौ पच्चीस। आपके प्रश्न का सवाल का जवाब एक सौ पच्चीस। तो वो राशि कितनी है? वो राशि एक सौ पच्चीस है, जो कि पांच परसेंट की दर से आठ वर्ष में एक सौ पचहत्तर हो जाएगी। अब देखेंगे अगला सवाल। अगला सवाल है, रूट के अंदर रूट के अंदर रूट के अंदर संख्याएं जब दी जाती हैं तो कैसे करते हैं? हमेशा इस प्रश्न को पीछे से करना है। सोलह का स्क्वायर रूट आप जानते हैं, सोलह का स्क्वायर रूट जब सॉल्व करेंगे तो चार आएगा, प्लस का साइन है ना, तो इसको जोड़ देना है, प्लस कर लेना है इसमें। तो मैं बारह में चार को प्लस कर दूंगा तो मेरा सोलह हो जाएगा, और फिर से सोलह का स्क्वायर रूट चार, प्लस का साइन है ना, तो यहां पे चार को प्लस कर देना है। दो सौ इक्कीस में चार जोड़ूंगा, ये हो जाएगा दो सौ पच्चीस। अब दो सौ पच्चीस का स्क्वायर रूट कितना होता है भाई? पंद्रह, प्लस का साइन है ना, तो इसको पंद्रह को इसमें प्लस कर देना है, तो दस में पंद्रह जोड़ूंगा पच्चीस हो जाएगा, और फिर पच्चीस का स्क्वायर रूट पूरा कितना? पांच, तो आपका सही जवाब कितना? पांच। यही आपका सही जवाब है। तो आप अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें और कमेंट करके बताएं आपको वीडियो कैसा लगा। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।